Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, यहाँ पर हम विजन आईएएस की मंथली मैगजीन को डिस्कस कर रहे हैं और अभी हम अक्टूबर 2023 की मैगजीन को डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं environment से रिलेटेड करंट अफेयर। तो environment के करंट अफेयर को आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए, सबसे पहले आपको इस मैगजीन के इंडेक्स को दिखाते हैं। देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज आपके करंट अफेयर को बांटा होता है। सबसे पहले आपका पॉलिटी एंड गवर्नेंस का करंट अफेयर यहाँ पर दिया गया है, तो इसकी भी आपकी एक से दो क्लासेस आ चुकी हैं, आप इन्हें भी देख सकते हैं। आज की वीडियो में क्योंकि हम environment के करंट अफेयर को डिस्कस करने वाले हैं, तो सबसे पहले आपको environment के टॉपिक को दिखाते हैं। environment के करंट अफेयर में इस बार कौन-कौन से टॉपिक दिए गए हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं। देखिए, सबसे पहला टॉपिक है आपके सामने ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस। तो ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस क्या है, इसे हम यहाँ पर समझने वाले हैं। दूसरा टॉपिक है हिम नदियाँ झील के टूटने से उत्पन्न बाढ़। यहाँ पर देख सकते हैं कुछ news इन शॉर्ट्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहले है coral reef breakthrough. Coral reef breakthrough क्या होता है, इसे हम यहाँ पर समझने वाले हैं। Then sustainable finance क्या होता है, नेट जीरो रोड मैप क्या है, जलवायु परिवर्तन के कारण सुंदरबन में नुकसान और क्षति, इसे न्यू-, इस news को भी हम यहाँ पर देखेंगे। नेक्स्ट है आपका जीवाश्म ईंधन में से मीथेन को कम करने की अनिवार्यता, सीमेंट उद्योग का विकार्बनीकरण, भारत में फास्फोरस की उपलब्धता कम हो रही है। Then next news होगी आपकी कोर्नोकार्पस वृक्ष, अमेजन नदी बेसिन, पेट्रोलियम कोक या पेट कोक क्या होता है। तो यहाँ पर, अ, आपको समझना है कि ये क्या चीज़ें हैं, इनके पीछे का कॉन्सेप्ट क्या है, तो आपको यहाँ पर इन चीज़ों को समझना होगा। Then गोबर धन के लिए एकीकृत पंजीकरण पोर्टल। नेक्स्ट है आपका polyethylene terephthalate degrading enzyme. Next है मैनिस मिस्टीरिया पेंगोलिन की नई खोजी गई प्रजाति। नेक्स्ट है डैमसे, डैमसेल फ्लाई प्रजाति, फिश मिंट, डांसिंग फ्रॉग क्या होता है, तो डांसिंग फ्रॉग को हम यहाँ पर देखेंगे। पिंक बॉलवर्म क्या है, then Kamlong tiger reserve, तो कमलोंग, कमलोंग टाइगर रिजर्व आपका news में क्यों है, इसे भी हम यहाँ पर देखेंगे। Then next और लास्ट है यहाँ पर आपका 15 मिनट सिटीज़। 15 मिनट सिटीज़ का ये क्या कॉन्सेप्ट है, क्या चीज़ है, तो हम इसे भी यहाँ पर देखेंगे। तो ये आपकी बेसिकली अक्टूबर की मैगजीन की environment से रिलेटेड करंट अफेयर है, जिसे हम आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से आपका environment का करंट अफेयर स्टार्ट हो जाता है, जिसमें सबसे पहली news है आपकी ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस। तो ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस ये क्या है, चलिए इसे समझते हैं। सबसे पहले देखते हैं ये आपका news में क्यों है। देखिए, आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना गठबंधन ने वैश्विक अवसंरचना पर पहली द्विवार्षिक दो वर्ष में एक बार रिपोर्ट जारी की है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपदा प्रतिरोधी अवसंरचना गठबंधन के द्वारा वैश्विक अवसंरचना पर पहली द्विवार्षिक रिपोर्ट जारी की गई है। और इस रिपोर्ट का शीर्षक क्या है? तो इस रिपोर्ट का शीर्षक है global infrastructure resilience capturing the resilience dividend. तो इस रिपोर्ट का शीर्षक है। तो आपने यहाँ पर देखा कि इस रिपोर्ट का शीर्षक ये है। देखिए अभी बात करते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस या अवसंरचना लचीलापन क्या है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर रेजिलियंस क्या होता है इसे आपको यहाँ पर समझना है। देखिए सबसे पहले बात करते हैं अवसंरचना क्या है। तो संयुक्त राष्ट्र ने अवसंरचना को अवसंरचना को समुदाय या समाज के सामाजिक और आर्थिक कामकाज के लिए आवश्यक सेवाएं प्रदान करने वाली भौतिक संरचनाओं, सुविधाओं, नेटवर्क और अन्य परिसंपत्तियों के रूप में परिभाषित किया है। तो अवसंरचना क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है? तो बेसिकली ये ऐसी सुविधाएं हैं जो ये ऐसी भौतिक संरचनाएं होती हैं, सुविधाएं होती हैं जो मानव को क्या करती हैं, मानव की सेवा करती हैं। ठीक है, तो इन्हीं परिसंपत्तियों के रूप में संयुक्त राष्ट्र ने भी इन्हें आ, क्या किया है, परिभाषित किया है। देखिए अभी बात करते हैं रेजिलियंस या लचीलापन क्या है। सरल शब्दों में कहें तो कामकाज के स्तर को बनाए रखते हुए सकारात्मक, कुशलतापूर्वक और प्रभावी ढंग से जोखिमों से रक्षा करने, मुकाबला करने, सहने, अनुकूलन, प्रतिक्रिया करने और ठीक होने की क्षमता को ही लचीलापन कहते हैं। तो यहाँ पर हमने समझा कि अवसंरचना का मतलब क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है और लचीलापन का मतलब क्या होता है। चलिए अभी इसके डायमेंशंस को खोलकर समझते हैं क्या सब इसमें डायमेंशंस दिए गए हैं। देखिए सबसे पहली है लचीली अवसंरचना और दूसरा है लचीलेपन के लिए अवसंरचना। तो लचीली अवसंरचना क्या है, इसका आशय खतरनाक घटनाओं और आघातों को सहने, उनके खिलाफ प्रतिक्रिया करने, उनसे उभरने में सक्षम अवसंरचना से है। दूसरा है लचीलेपन के लिए अवसंरचना। इसका आशय व्यापक सामाजिक और आर्थिक या प्रणालीगत लचीलेपन का समर्थन करते हुए नए प्रणालीगत जोखिम पैदा न करने वाली अवसंरचना से है। वैश्विक अवसंरचना जोखिम के मद्देनजर अवसंरचना लचीलेपन की आवश्यकता क्यों है? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पुरानी हो चली अवसंरचना के कारण कई देशों में अवसंरचना संबंधी पुरानी परिसंपत्तियों को बदलने की जरूरत है। ऐसा खासकर उन देशों में करना जरूरी है जहां औद्योगिकरण द्वितीय विश्व युद्ध से पहले हुआ था। तो पुरानी हो चली अवसंरचना के कारण भी अवसंरचना लचीलेपन की आवश्यकता है। दूसरा, अवसंरचना संबंधी अकुशल गवर्नेंस। तीसरा पॉइंट है प्रणालीगत जोखिम के कारण। चौथा पॉइंट है विकासात्मक लाभ के लिए अवसंरचना लचीलेपन की आवश्यकता है। पांचवा पॉइंट है अनुपातहीन प्रभाव के कारण और नेक्स्ट है आपका अवसंरचना हेतु वित्त के कारण। तो ये कुछ पॉइंट्स यहाँ पर दिए गए हैं वैश्विक अवसंरचना जोखिम के मद्देनजर अवसंरचना लचीलेपन की आवश्यकता के लिए यहाँ पर आपके लिए कुछ पॉइंट्स दिए गए हैं। चलिए बात करते हैं अभी। देखिए यह उम्मीद की जा रही है कि आने वाले वर्षों में कुल वैश्विक अवसंरचना निवेश का 50% हिस्सा केवल चार देश चीन, भारत, जापान और संयुक्त राज्य अमेरिका में निवेश होगा। अभी बात करते हैं प्रकृति आधारित अवसंरचना समाधान की, नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन। तो ये क्या है, चलिए इसे समझते हैं। देखिए, नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन की विशेषताएं क्या हैं। ये अवसंरचना की रक्षा भी करते हैं और अवसंरचना संबंधी सेवा भी प्रदान करते हैं। ये जलवायु परिवर्तन को सहने में सक्षम होते हैं। ये पर्यावरणीय अखंडता और जैव विविधता को बढ़ावा देते हैं। ये सामाजिक भलाई को भी सुनिश्चित करते हैं। इसलिए यदि इन्हें व्यापक रूप से अपनाया जाए तो ये लचीलेपन को मजबूत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। तो ये है आपका नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन। तो यहाँ पर हमने इनकी विशेषताओं को समझा। इसके अलावा पारंपरिक अवसंरचना की सुरक्षा, तो नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन का उपयोग करके पारंपरिक ग्रे अवसंरचना की क्षमता में वृद्धि की जा सकती है। Nature based infrastructure solution grey अवसंरचना को सुरक्षा प्रदान कर सकती है या ग्रे अवसंरचना की जगह नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन का भी उपयोग किया जा सकता है। इस प्रकार यह प्रकृति के अनुकूल निर्माण कार्य करने की दिशा में एक आदर्श बदलाव ला सकता है। नेक्स्ट है कम लागत। औसत रूप से देखें तो ग्रे अवसंरचना परियोजनाओं की तुलना में नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन की लागत 49% तक कम है। दूसरे शब्दों में कहें तो ग्रे अवसंरचना परियोजनाओं को 51% लागत में ही प्रकृति आधारित अवसंरचना समाधान हासिल किए जा सकते हैं। इसके अलावा कार्बन उत्सर्जन को कम करने में भी ये मदद करता है। देखिए, नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन किसी अवसंरचना के जीवन चक्र के दौरान कार्बन उत्सर्जन को भी कम करता है। इससे भूमि के उपयोग में बदलाव करने से बचने और अवसंरचना के जीवन काल को बढ़ाने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट है सामाजिक आर्थिक परिणाम। इसके द्वारा विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में निर्णय लेने और गवर्नेंस में महिलाओं की भागीदारी के अवसरों में बढ़ोतरी करता है। अनुमानों के अनुसार इसके चलते 2030 तक 59 मिलियन नौकरियां पैदा हो सकती हैं। इसके अलावा नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन को व्यापक रूप से अपनाने से एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल हासिल करने में भी सहायता मिलेगी। तो इन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं नेचर बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर सॉल्यूशन को एकीकृत करने में क्या सब चुनौतियां हैं। सबसे पहली चुनौती है ज्ञान की आवश्यकता, दूसरी शोध का अभाव, रिसर्च का अभाव है, तीसरा जोखिम मूल्यांकन का अभाव, फोर्थ है राजनीतिक रूप से अनाकर्षण और पांचवा परिपक्व अवधि। तो ये सब यहाँ पर कुछ चुनौतियां दी गई हैं। इसके अलावा यहाँ पर चलिए अब निष्कर्ष की बात करते हैं। दीर्घकालिक जीवन चक्र वाले डिजाइन पर अवसंरचना संबंधी परिसंपत्तियों का निर्माण करना, आने वाले दशकों में निवेश को लेकर आश्वस्त रहने और विकास के पथ के साथ तालमेल बिठाकर आगे बढ़ने के लिए महत्वपूर्ण होगा। इसके साथ साथ विनाशकारी जलवायु परिवर्तन और जैव विविधता के नुकसान से जुड़े जीवन के अस्तित्व संबंधी जोखिम से निपटने के लिए अवसंरचना के लचीलेपन को मजबूत करना भी महत्वपूर्ण है। तो ये थी आपकी पहली news. दूसरी news है आपकी हिमनदीय झील के टूटने से उत्पन्न बाढ़। तो फ्रेंड्स, ये टर्म आपका काफ़ी ज़्यादा news में रहा था, G L O F, glacial lake outburst flood. तो ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड ये क्या है, इसे अभी आपको यहाँ पर काफ़ी अच्छे से समझना है। सबसे पहले बात करते हैं ये आपका news में क्यों है। देखिए, तो ये news में क्यों है। हाल ही में सिक्किम में हिमनदीय झील के टूटने से उत्पन्न बाढ़ की घटना घटित हुई है। यह घटना दक्षिण लोनाक झील के दक्षिण तटबंध के टूटने से हुई है। देखिए, इसके अलावा सिक्किम में आई अचानक बाढ़ के लिए उत्तरदायी कारक कौन से हैं, चलिए इन्हें समझते हैं। तो सिक्किम में आई आपदा मुख्यतः निम्नलिखित कारकों के विनाशकारी संयोजन के कारण उत्पन्न हुई थी। सबसे पहले हिमनद का पिघलना। तो हिमनद के पिघलने के कारण सिक्किम की दक्षिण लोनाक झील काफी ऊंचाई पर हिमनदीय क्षेत्र में स्थित है। जलवायु परिवर्तन के कारण हिमनद तेजी से पिघल रहे हैं, जिसके चलते लोनाक झील में जलस्तर काफी बढ़ गया था। दूसरा, जी एल ओ एफ की घटना, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड की घटना, जब हिमनदों के पिघलने से प्राप्त जल के कारण हिमनदीय झील में जल की मात्रा चरम बिंदु तक पहुंच जाती है, तब हिमनदीय झील के तटबंध टूट जाते हैं। इसके कारण आई बाढ़ को, अ, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड कहते हैं। इस घटना में बादल फटने के कारण होने वाली अत्यधिक वर्षा की भूमिका के चलते जी एल ओ एफ का प्रभाव अत्यंत विनाशकारी हो जाता है। जी एल ओ एफ अचानक घटित होने वाली एक विनाशकारी घटना है। हिमनद या झील के जल को रोककर रखने वाले हिमनद या हिमोढ़ जैसे प्राकृतिक तटबंध के टूटने से अचानक और बहुत अधिक मात्रा में ढलान की दिशा में जल का प्रवाह होने लगता है। इसके कारण प्रचंड बाढ़ आती है। इसके अलावा चुंगथांग बांध की यहाँ पर बात करते हैं। देखिए, बाढ़ का पानी लाचेन नदी से होते हुए चुंगथांग में तिस्ता थ्री जल विद्युत परियोजना तक पहुंच गया। चुंगथांग बांध से अतिरिक्त पानी छोड़े जाने के कारण स्थिति और भी गंभीर हो गई। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड को। चलिए अभी बात करते हैं हिमनदीय झीलों और ग्लोबल लेक आउटबर्स्ट फ्लड के बारे में। देखिए, हिमनदीय झील या हिमानी झील का आकार काफी बड़ा हो सकता है। इन झीलों का निर्माण पिघलते हिमनद के सामने, ऊपर या नीचे भी हो सकता है। तो इन्हें आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए, सामान्यतः हिमनद के पिघलने से हिमनदीय झीलों में जल पहुंचता रहता है।
और झील का आकार भी बढ़ता जाता है। इन झीलों के तटबंध असंगठित हिमोढ़, अस्थिर हिम और अवसाद के बने होते हैं। अतः झील में जल की मात्रा अत्यधिक बढ़ जाने से तटबंध टूट सकते हैं और जल एवं मलबे के तीव्र प्रवाह के कारण निचले इलाकों में काफी हानि हो सकती है। ग्लोबल वार्मिंग के कारण ग्लेशियर पिघल रहे हैं, हिमनदीय झीलों के आकार और संख्या में वृद्धि हो रही है। किसी भी कारण से हिमनदीय झील में एकत्रित जल की अचानक और बहुत अधिक मात्रा में ढलान की दिशा में तीव्र प्रवाह के चलते निचले इलाकों में आने वाली प्रचंड बाढ़ को ही ग्लोबल लेक आउटबर्स्ट फ्लड कहते हैं। चलिए समझते हैं ग्लोबल लेक आउटबर्स्ट फ्लड के क्या सब प्रभाव होते हैं। सबसे पहला, अप्रत्याशित प्रकृति, अत्यधिक मात्रा में जल और मलबे के तीव्र और प्रबल वेग से प्रवाह के कारण विनाशकारी प्रभाव देखने को मिलता है। इसका मानव जीवन, आजीविका, बुनियादी सेवाओं जैसे कि पेयजल, स्वच्छता, स्वास्थ्य और शिक्षा पर विनाशकारी प्रभाव पड़ता है। इसके चलते भवनों, सड़कों, ऊर्जा परियोजनाओं, सीवेज नेटवर्क जैसी अवसंरचनाओं को क्षति पहुंचती है। यह पारिस्थितिकी प्रणालियों और कृषि खाद्य प्रणालियों का विनाश कर सकती है। इसके परिणाम स्वरूप भूस्खलन जैसी अन्य आपदाएं भी आ सकती हैं। देखिए, अचानक आने वाली बाढ़ या फ्लड आने के कारण क्या होते हैं, तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, इन्हें देखते हैं। सबसे पहले जल के प्रवाह में होने वाली वृद्धि इसका एक कारण होती है। बादल का फटना भी एक कारण हो सकता है, तूफानी वर्षा का होना और मानव जनित कारक भी इसके लिए जिम्मेदार होते हैं। चलिए बात करते हैं बाढ़ के प्रभाव को कम करने या बाढ़ के शमन हेतु क्या उपाय किए जा सकते हैं। सबसे पहला, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के द्वारा उपाय किए जाएंगे। दूसरा, कुछ संरचनात्मक उपाय, इसमें जलाशयों, तालाबों, तटबंधों का निर्माण, नदियों के अतिरिक्त जल को नहरों में भेजना या अन्य जल निकासी सुविधा का निर्माण करना, अपवाह मार्ग और जल निकासी सुविधाओं में सुधार करना, वाटरशेड प्रबंधन आदि शामिल हैं। इसके अलावा बाढ़ संभावित क्षेत्र को जोन में बांटना, इसके अलावा अग्रिम चेतावनी प्रणाली का विकास करना भी इसमें सहायक हो सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा जल विद्युत परियोजनाओं के लिए दिशा निर्देश भी समय समय पर देते रहना चाहिए। ऐसे उपाय जो किए जा सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसे उपाय जो किए जा सकते हैं। जोखिम का मूल्यांकन किया जा सकता है आपदा के आने से पहले, निगरानी और डेटा संग्रह रखना चाहिए, जलवायु शमन प्रौद्योगिकी का उपयोग कर सकते हैं, सामूहिक लचीलापन, ग्रीन ग्रे अवसंरचना की जा सकती है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर ये कुछ उपाय हैं जो यहाँ पर किए जा सकते हैं इस घटना के घटित होने से पहले। चलिए अभी बात करते हैं environment से रिलेटेड कुछ ऐसी news की जो आपकी शॉर्ट news है और काफ़ी ज़्यादा news में रही है, इन्हें आपको अच्छे से समझना है। देखिए सबसे पहली news है आपके सामने कोरल रीफ ब्रेक थ्रू। तो कोरल रीफ ब्रेक थ्रू क्या है इसे हम यहाँ पर समझेंगे। देखिए इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव ने coral reef break through launch किया है।
International ICRI international coral reef initiative ने global fund for coral reefs और संयुक्त राष्ट्र हाई लेवल क्लाइमेट चैंपियंस के साथ साझेदारी में coral reef break through launch किया है। इस पहल का लक्ष्य उथले जल की उष्णकटिबंधीय प्रवाल भित्तियों के कम से कम 125 यानी कि हजार वर्ग किलोमीटर क्षेत्र को विलुप्त होने से बचाना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका लक्ष्य बेसिकली क्या है। लक्ष्य प्राप्त करने के लिए कार्य योजनाएं क्या हैं? प्रवाल को नुकसान पहुंचाने वाले स्थानीय कारकों को कम करना, इनमें प्रदूषण के भूमि आधारित स्रोतों, विध्वंसक तटीय तटीय विकास और अत्यधिक मत्स्यन गतिविधियों को कम करना शामिल है। लचीलेपन लचीलापन आधारित प्रवाल भित्ति संरक्षण प्रयासों को बढ़ावा देना, इसके लिए थर्टी थर्टी लक्ष्यों सहित वैश्विक तटीय सुरक्षा लक्ष्यों के साथ तालमेल बिठाने और उन्हें पार करने की कोशिश की जाएगी। इसके अलावा कुनमिंग मॉन्ट्रियल वैश्विक जैव विविधता फ्रेमवर्क का लक्ष्य थ्री, इसके तहत वर्ष 2030 तक कम से कम 30% स्थलीय और अंतर्देशीय जल क्षेत्रों तथा समुद्री एवं तटीय क्षेत्रों को संरक्षित करने का लक्ष्य रखा गया है। प्रवालों के अनुकूल व्यापक नवोन्मेषी समाधानों और क्लाइमेट स्मार्ट डिजाइनों के विकास और कार्यान्वयन में सहायता करना, इससे 2030 तक 30% निम्नीकृत प्रवालों की पुनर्बहाली में मदद मिलेगी। तो यह है आपका कोरल रीफ ब्रेक थ्रू। देखिए, इसके अलावा प्रवाल भित्तियों के संरक्षण और पुनर्बहाली के लिए सार्वजनिक व निजी स्रोतों से 2030 तक कम से कम 12 बिलियन अमेरिकी डॉलर का निवेश जुटाया जाएगा। प्रवाल भित्तियां वस्तुतः सैकड़ों से लेकर हजारों पॉलिप्स नामक एकल प्रवालों के लघु समूह से बनी होती हैं। प्रवाल समूह प्रवाल समुद्री अकशेरुकी जीव है। इनका कठोर बाहरी कंकाल कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। भारत में प्रवाल भित्तियां निम्नलिखित समुद्री क्षेत्रों में प्राप्त होती हैं। कहाँ पर? कच्छ की खाड़ी में, मन्नार की खाड़ी में, अंडमान और निकोबार द्वीप में, लक्षद्वीप समूह में। तो यहाँ पर आपकी ये प्राप्त होती है। चलिए यहाँ पर हमने देखा शुरू में अंतर्राष्ट्रीय कोरल रीफ पहल, इंटरनेशनल कोरल रीफ इनिशिएटिव। चलिए आईसीआरआई के बारे में यहाँ समझते हैं। इसकी उत्पत्ति कब हुई थी? इसे उन्नीस सौ चौरानवे में Australia, France, Japan, Jamaica, Philippines, Sweden, UK और यूएसए द्वारा स्थापित किया गया था। आईसीआरआई के बारे में देखते हैं। यह एक वैश्विक साझेदारी है। इसे दुनिया भर में प्रवाल भित्तियों और संबंधित पारिस्थितिकी प्रणालियों को संरक्षित करने के लिए स्थापित किया गया है। बात करते हैं इसके सदस्यों की, तो इसमें टोटल 101 सदस्य हैं और भारत भी इसका सदस्य है। अन्य मुख्य तथ्य, 45 देश विश्व की 75% प्रवाल भित्तियों के संरक्षक हैं। प्रमुख पहल की बात करें तो कोरल रीफ ब्रेक थ्रू इसके द्वारा शुरू की गई है। कोरल रीफ ब्रेक थ्रू के तहत कम से कम आप देख सकते हैं 1,25,000 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत उथले जल क्षेत्र वाली उष्णकटिबंधीय कोरल रीफ का संरक्षण करना है। तो कोरल रीफ ब्रेक थ्रू के तहत हम क्या करेंगे? कोरल रीफ का संरक्षण करेंगे। तो ये थी आपकी न्यूज इन शॉर्ट।
दूसरी news है आपके सामने सस्टेनेबल फाइनेंस, सतत वित्त क्या है, चलिए समझते हैं। देखिए, यूएनईएससीएपी ने सतत वित्त एशिया और प्रशांत क्षेत्र में अंतराल को कम करना शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की है। सतत वित्त से तात्पर्य है संधारणीय कार्यकलापों का वित्त पोषण और संधारणीय रूप से प्रबंधित वित्त। रिपोर्ट के मुख्य बं-, बिंदुओं पर एक नजर डालते हैं। सबसे पहले सतत वित्त में वैश्विक स्तर पर वित्त पोषण में मौजूद कमी को दूर करने के लिए पर्याप्त पूंजी और तरलता उपलब्ध है। एशिया प्रशांत क्षेत्र सतत विकास लक्ष्यों को 2030 तक हासिल करने की राह पर नहीं है, ऐसा इस रिपोर्ट में कहा गया है। एशिया प्रशांत के इक्यावन देश जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन यूएनएफसीसीसी के पक्षकार हैं। हालाँकि इनमें से केवल सत्रह देशों ने ही अपने राष्ट्रीय स्तर पर निर्धारित योगदानों में निर्धारित लक्ष्यों को पूरा करने के लिए अपनी वित्तीय आवश्यकताओं का आकलन कर उनकी रिपोर्टिंग की है। इस क्षेत्र में आपदाओं और अन्य प्राकृतिक विपदाओं से होने वाली औसत आर्थिक हानि बढ़कर एक पॉइंट एक ट्रिलियन डॉलर से एक पॉइंट चार ट्रिलियन डॉलर के बीच हो सकती है। ऐसा कहा जा रहा है कि उच्च उत्सर्जन की स्थिति में जलवायु परिवर्तन से भारत को वर्ष इक्कीस सौ तक सकल घरेलू उत्पाद के पैंतीस प्रतिशत तक का नुकसान हो सकता है। देखिए, एशिया और प्रशांत हेतु संयुक्त राष्ट्र का आर्थिक और सामाजिक सहयोग यानी कि ई एस सी ए पी क्या है, इसे समझते हैं। इसकी उत्पत्ति कब हुई है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसकी स्थापना शंघाई में उन्नीस सौ सैंतालीस में एशिया और सुदूर पूर्व के लिए संयुक्त राष्ट्र आर्थिक सहयोग के रूप में की गई थी। वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में इसे U N E S C A P के रूप में नामित किया गया था। U N E S C A P के बारे में यह एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए एक अंतर सरकारी मंच है। यह संयुक्त राष्ट्र के पाँच क्षेत्रीय आयोगों में से एक है। अन्य क्षेत्रीय आयोग अफ्रीका, यूरोप, पश्चिमी एशिया, लैटिन अमेरिका और कैरेबियन से संबंधित हैं। बात करते हैं इसके सदस्यों की, तो तिरपन सदस्य देश और नौ एसोसिएट सदस्य हैं। भारत इसका सदस्य है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। उद्देश्य की बात करें तो यह सतत विकास की चुनौतियों के समाधान की खोज में सदस्यों के बीच सहयोग को बढ़ावा देता है। रिपोर्ट की बात करें, एसडीजी प्रगति आकलन रिपोर्ट, एशिया प्रशांत आपदा रिपोर्ट इसके द्वारा प्रकाशित की जाती हैं। रिपोर्ट में की गई मुख्य सिफारिशें कौन-कौन सी हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। नीति निर्माताओं, विनियामकों और निज-, निजी वित्त के लिए कार्रवाई के क्षेत्र में निम्नलिखित शामिल हैं। सबसे पहला, विश्वसनीय ट्रांजिशन मार्ग। विश्वसनीय ट्रांजिशन मार्ग का अनुसरण करते हुए दो हज़ार पचास तक नेट जीरो संकल्प के प्रति प्रतिबद्धता व्यक्त करनी चाहिए। इसमें दो हज़ार तीस के लक्ष्यों की प्राप्ति भी शामिल होनी चाहिए।
सभी मुख्य सरकारी मंत्रालयों की नीतियों में एकरूपता लानी चाहिए और क्षमताएं विकसित करनी चाहिए। पूंजी और निवेश आवश्यकताओं के बीच सेक्टोरल और रीजनल लेवल पर असंगति को कम करना चाहिए। स्वच्छ ऊर्जा को अपनाने के साथ साथ हरित प्रौद्योगिकियों, अन्य नेट जीरो निवेशों के लिए भी स्थानीय मुद्रा में वित्त पोषण को बढ़ावा देना चाहिए। बहुपक्षीय विकास बैंकों, द्विपक्षीय विकास वित्तीय संस्थानों आदि द्वारा रियायती वित्त पोषण सुनिश्चित करना चाहिए और संबंधित जोखिमों को साझा करना चाहिए। तो ये था आपका, अ, सस्टेनेबल फाइनेंस। नेक्स्ट है आपका नेट जीरो रोड मैप। तो नेट जीरो रोड मैप क्या है, चलिए इसे समझते हैं। देखिए, हाल ही में नेट जीरो रोड मैप के संबंध में एक रिपोर्ट जारी की गई। यह रिपोर्ट 1.5 डिग्री सेल्सियस लक्ष्य को पहुंच में रखने के लिए एक वैश्विक मार्ग शीर्षक से एक रिपोर्ट जारी की गई है। यह रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने जारी की है। रिपोर्ट के मुख्य बिंदु की बात करते हैं। सबसे पहला, ग्लोबल वार्मिंग को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना कठिन होता जा रहा है। हालांकि उम्मीद अभी भी बनी हुई है क्योंकि दुनिया भर में स्वच्छ ऊर्जा अवसंरचना का विकास हो रहा है। सौर ऊर्जा, इलेक्ट्रिक कार जैसी स्वच्छ ऊर्जा तकनीकें उन तकनीकों में से हैं जो आज और 2030 के बीच उत्सर्जन में एक तिहाई कटौती कर सकती है। बात करते हैं सुझाव की। इस दशक के अंत तक नवीकरणीय ऊर्जा की क्षमता को तिगुना करना, carbon capture, utilisation and storage का उपयोग करने आदि को बढ़ावा देना चाहिए। तो ये है आपका net zero road map report. Next है आपका जलवायु परिवर्तन के कारण सुंदरबन में नुकसान और क्षति। देखिए, भारत व बांग्लादेश के विशेषज्ञों का मानना है कि जलवायु परिवर्तन के कारण सुंदरबन में नुकसान और क्षति हुई है। इसे ग्लोबल कॉमन्स के रूप में देखा जाना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि सुंदरबन से बहुत कम कार्बन उत्सर्जन होता है और फिर भी यह क्षेत्र जलवायु परिवर्तन से गंभीर रूप से प्रभावित हो रहा है। ग्लोबल कॉमन्स में ऐसे क्षेत्र और उनके संभावित आर्थिक समाधान संसाधन शामिल हैं जो राष्ट्रीय क्षेत्राधिकारों से बाहर हैं, साथ ही जिन तक सभी देशों की पहुंच है, जैसे खुला समुद्र, वायुमंडल, अंटार्कटिका, बाह्य अंतरिक्ष, ये सभी आपके ग्लोबल कॉमन्स के अंतर्गत आते हैं। देखिए, ग्लोबल कॉमन्स को शासित करने वाले अभिसमय और संधियां निम्नलिखित हैं। सबसे पहला है अनक्लोज 1982, संयुक्त राष्ट्र समुद्री कानून अभिसमय 1982, अंटार्कटिका संधि प्रणाली, बाह्य अंतरिक्ष के अन्वेषण और उपयोग में राज्यों की गतिविधियों को शासित करने वाले सिद्धांतों पर संधि। इसके अलावा सुंदरबन बंगाल की खाड़ी में निचले द्वीपों का एक समूह है। यह भारत 40%, बांग्लादेश सात साठ प्रतिशत में फैला हुआ है। यह गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों के डेल्टा पर स्थित है। यह विश्व में मैंग्रोव वन का सबसे बड़ा क्षेत्र है। इसे सांस्कृतिक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित है।
इसके अतिरिक्त रामसर कन्वेंशन के तहत इसे अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमि का दर्जा भी प्राप्त है। बात करते हैं इसके जीव जंतुओं की, तो आप देख सकते हैं एस्चुराइन मगरमच्छ, royal Bengal tiger, water monitor छिपकली, Ganga dolphin, olive ridley turtle आदि। बात करते हैं संकट की। यह क्षेत्र बाढ़, भूकंप, चक्रवात, समुद्र के स्तर में वृद्धि और समुद्र तट के क्षरण के प्रति संवेदनशील है। चलिए यहाँ पर शब्दावली को जानते हैं। देखिए यहाँ पर हानि और क्षति, लॉस एंड डैमेज का क्या मतलब है? यह दुनिया भर में मानव, विशेष रूप से सुभेद्य समुदाय और प्राकृतिक पर्यावरण पर जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक परिणामों को संदर्भित करती है। तो लॉस एंड डैमेज का मतलब क्या है? यह दुनिया भर में मानव और प्राकृतिक पर्यावरण पर जलवायु परिवर्तन के नकारात्मक परिणामों को संदर्भित करती है। तो ये थी एक यहाँ पर टर्मिनोलॉजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट news है आपकी जीवाश्म ईंधन में से मीथेन को कम करने की अनिवार्यता। देखिए इस रिपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने तैयार किया है। इसे संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी और यूएनईपी संयोजित climate and clean air coalition के सहयोग से तैयार किया गया है। यहाँ पर बात करते हैं, देखिए सीसीएसी यानी कि climate and clean air coalition की स्थापना 2012 में की गई थी। यह एकमात्र अंतर्राष्ट्रीय निकाय है जो मीथेन, ब्लैक कार्बन, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जैसे अल्पकालिक जलवायु प्रदूषकों की सांद्रता को कम करने के लिए कार्य करता है। अल्पकालिक जलवायु प्रदूषक जलवायु परिवर्तन और वायु प्रदूषण दोनों के लिए उत्तरदायी होते हैं। रिपोर्ट के मुख्य बिंदुओं को देखते हैं। देखिए, जीवाश्म ईंधन से मीथेन को कम करने से 2050 तक 0.1 डिग्री सेल्सियस तापमान वृद्धि से बचा जा सकता है, ऐसा इस रिपोर्ट में कहा गया है। यदि मीथेन को कम करने संबंधी लक्षित कार्रवाई नहीं की जाती है तो 2050 तक वैश्विक औसत सतही तापमान में 1.6 डिग्री सेल्सियस से अधिक की वृद्धि होने की आशंका है। इसके अलावा वर्ष 2050 तक मीथेन उत्सर्जन के देखिए वर्ष 2050 तक मीथेन उत्सर्जन के शमन से निम्नलिखित को रोका जा सकता है। सबसे पहला, ओजोन के प्रभाव में आने से होने वाली लगभग एक मिलियन असामयिक मौतें, ओजोन और जलवायु परिवर्तन के कारण होने वाले लगभग 90 मिलियन टन फसलों के नुकसान तथा अत्यधिक गर्मी के कारण लगभग पिचासी अरब घंटों की श्रम हानि को रोका जा सकता है। मीथेन सी एच फोर एक ग्रीन हाउस गैस है। यह 30% ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिम्मेदार है। वैश्विक स्तर पर हर साल लगभग 580 मिलियन टन मीथेन उत्सर्जित होती है। इसमें से 60% उत्सर्जन के लिए मानव गतिविधियां जिम्मेदार हैं। इन गतिविधियों में लैंडफिल, कृषि पद्धतियां, अपशिष्ट जल उपचार आदि शामिल हैं। मीथेन जलवायु परिवर्तन के लिए दूसरी सर्वाधिक उत्तरदायी ग्रीन हाउस गैस है। प्रथम स्थान पर कार्बन डाइऑक्साइड है। तो यहाँ पर आप इसे समझ सकते हैं। देखिए, मीथेन उत्सर्जन को रोकने के लिए शुरू की गई मुख्य पहलें यहाँ पर आप देख सकते हैं। वर्ष 21 में कॉप 26 में वैश्विक मीथेन संकल्प शुरू किया गया था। इसका उद्देश्य 2030 तक मीथेन के उत्सर्जन से 2020 के स्तर से कम से कम 30% की कटौती करनी है। दूसरा, गोबर। गोबर का यहाँ पर मतलब है galvanising organic bio agro resources Dhan Yojana, यानी कि गोबर धन योजना। यह जल शक्ति मंत्रालय की एक अम्ब्रेला पहल है। यह योजना अपशिष्ट को संसाधनों में परिवर्तित करने और मीथेन उत्सर्जन में कमी का समर्थन करती है। नेक्स्ट news है आपकी सीमेंट उद्योग का विकार्बनीकरण। चलिए इसे समझते हैं। सीमेंट उद्योग में पायरो प्रोसेसिंग और कैल्सिनेशन प्रमुख प्रक्रियाएं हैं जो कार्बन उत्सर्जन का कारण बनती हैं। पायरो प्रोसेसिंग क्या होता है? देखिए, पायरो प्रोसेसिंग इसके तहत भट्टी में चूना पत्थर और क्ले को 1400 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर गर्म किया जाता है। कैल्सिनेशन इसके अंतर्गत कैल्शियम कार्बोनेट CaCO3 को गर्म किया जाता है। सीमेंट उद्योग में विकार्बनीकरण की आवश्यकता क्यों है? यह विश्व में लोहे और इस्पात के बाद दूसरा सबसे बड़ा औद्योगिक उत्सर्जक है। सीमेंट उद्योग वैश्विक स्तर पर CO2 उत्सर्जन में लगभग 7% का योगदान देता है। वर्ष 2050 या 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन की प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए सीमेंट उद्योग का विकार्बनीकरण आवश्यक है। ज्ञातव्य है कि भारत ने 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य निर्धारित किया है। भारत के समक्ष मौजूद चुनौतियां क्या हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। भारत में शहरीकरण काफी तीव्र गति से हो रहा है। यहाँ आवास और अवसंरचनाओं के विकास में तेजी देखी जा रही है। पायरो प्रोसेसिंग व कैल्सिनेशन के लिए विकल्पों की उपलब्धता का भी अभाव है। क्षेत्रीय ऊर्जा दक्षता संवर्धन को बढ़ावा देने के लिए पहले और आर्थिक उपाय सीमित हैं। बात करते हैं सीमेंट में शामिल घटक की। भारत मुख्य रूप से चार प्रकार के सीमेंट का उत्पादन करता है, जिनके घटक उत्सर्जन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं चूना पत्थर, फ्लाई ऐश, स्लैग और जिप्सम, ये सीमेंट के सीमेंट में शामिल प्रमुख घटक हैं। कुल कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कारक CO2 में प्रति टन सीमेंट, यहाँ पर आप चीजों को देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए उपाय क्या किए जा सकते हैं, तो ब्लडेड सीमेंट, ब्लेंडेड सीमेंट की हिस्सेदारी को बढ़ाना, अर्थात किसी अन्य विकल्प का उपयोग करके चूना पत्थर का कम से कम उपयोग करना चाहिए। सीमेंट के उत्पादन में पुनर्चक्रित सामग्रियों की हिस्सेदारी बढ़ाने की आवश्यकता है। इसके अलावा रिफ्यूज डिराइव फ्यूल, औद्योगिक अपशिष्ट और बायोमास जैसे वैकल्पिक ईंधनों का अधिक उपयोग किया जाना चाहिए। कार्बन कैप्चर, यूटिलाइजेशन और स्टोरेज जैसी नवीन प्रौद्योगिकियों का इस्तेमाल करने की ज़रूरत है। तो टेक्नोलॉजी का उपयोग भी यहाँ पर किया जा सकता है। नेक्स्ट है आपका भारत में फास्फोरस की उपलब्धता कम हो रही है। तो ये क्या news है, चलिए इसको समझते हैं। फास्फोरस पौधों के विकास के लिए अति आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्वों में से एक है। पौधों को निम्नलिखित के लिए इसकी आवश्यकता होती है: प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया, पौधों के भीतर ऊर्जा स्थानांतरण और पोषक तत्वों का संचार, मजबूत जड़ों का विकास, आनुवंशिक गुणों का स्थानांतरण आदि, इन सभी के लिए फास्फोरस की आवश्यकता होती है। भारत विश्व में फास्फोरस का सबसे बड़ा आयातक है। इसका अधिकतर हिस्सा पश्चिम अफ्रीका के कैडमियम से भरे भंडारों में आता है। भारत में फास्फेट की चट्टानें मुख्य रूप से केवल दो राज्यों, राजस्थान और मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं। कुछ निक्षेप प्रायद्वीप या भारत के मध्य भाग में भी मौजूद हैं, जैसे ललितपुर उत्तर प्रदेश, मसूरी अभिनति और कड़प्पा बेसिन आंध्र प्रदेश आदि में। फास्फोरस की कमी को दूर करने के उपाय क्या हो सकते हैं? सबसे पहला, परिशुद्ध कृषि के जरिए रासायनिक उर्वरकों का उपयोग कम करना, कम इनपुट वाले कृषि पारिस्थितिकी दृष्टिकोण को अपनाना, फास्फोरस का उत्पादन करने के लिए शहरी सीवेज का उपयोग करना। फास्फोरस की उपलब्धता को लेकर चिंताएं क्या हैं? तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अधिकतर स्थानों पर फास्फोरस कैडमियम के साथ मौजूद होता है। कैडमियम एक भारी धातु है जिसे अलग करना एक महंगी प्रक्रिया है। मोरक्को, पश्चिमी सहारा, चीन, अल्जीरिया जैसे कुछ ही देशों का फास्फोरस की अधिकतर वैश्विक भंडार पर नियंत्रण होना एक प्रमुख भू राजनीतिक चिंता का विषय है। फास्फोरस के हानिकारक प्रभाव क्या हो सकते हैं? देखिए, अधिकतर फास्फोरस कृषि अपवाह के रूप में और सीवेज के माध्यम से सीधे जल निकायों में पहुंच जाता है। इससे विषाक्त शैवालों की वृद्धि होती है। अक्सर कैडमियम युक्त उर्वरकों को मिट्टी में डाला जाता है। फसलें इन्हें अवशोषित कर लेती हैं। जब मनुष्य ऐसी फसलों का उपभोग करता है तो इससे उनके शरीर पर इनका जैव संचय होने लगता है। इससे हृदय रोग में वृद्धि होती है। नेक्स्ट है आपका कोनोकार्पस वृक्ष। तो कोनोकार्पस वृक्ष क्या है? देखिए, यह एक आक्रामक मैंग्रोव, मैंग्रोव प्रजाति है। हाल ही में गुजरात सरकार ने इसे उगाने पर प्रतिबंध लगा दिया है। इससे पहले तेलंगाना सरकार ने भी इस पर रोक लगा दी थी। कोनोकार्पस कॉम्ब्रेटिसी कुल के पुष्पीय पादपों की दो प्रजातियों का एक जीनस है। कोनोकार्पस विश्व के उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों की मूल प्रजाति है। सजावटी पादप के रूप में सार्वजनिक स्थानों पर इसका व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। इस वृक्ष में सर्दियों के मौसम में फूल खिलते हैं। इससे फैलने वाले कणों की वजह से आसपास के लोगों में सर्दी, खांसी, अस्थमा, एलर्जी आदि की शिकायतें देखी जाती हैं। इस प्रजाति की जड़ें मिट्टी के अंदर गहराई तक जाकर बड़े पैमाने पर विकसित होती हैं। इससे दूर संचार लाइनों, ड्रेनेज लाइनों और ताजे जल की आपूर्ति वाली पाइपों को नुकसान पहुंचता है। नेक्स्ट है आपका अमेजन नदी बेसिन। तो अमेजन नदी बेसिन ये news में क्यों है? देखिए, पुरा कोकारा झील के सूखने से अक्सर जलमग्न रहने वाले गांव मिट्टी के मैदानों में परिवर्तित हो गए हैं। यह झील अमेजन नदी बेसिन में स्थित है। यह अल नीनो और उत्तरी उष्णकटिबंधीय अटलांटिक महासागर के जल के गर्म होने के कारण गंभीर सूखे का सामना कर रही है। ये जलवायुवीय घटनाएं ग्लोबल वार्मिंग और जीवाश्म ईंधन के दहन से बढ़ गई हैं। अमेजन नदी बेसिन यह विश्व का सबसे बड़ा जल अपवाह बेसिन है। यह दक्षिण अमेरिका के लगभग चौंतीस प्रतिशत भाग को कवर करता है।
दुनिया के लगभग 60% वर्षा वन यहीं पर हैं। साथ ही यहाँ पृथ्वी पर जीवन के 10% ज्ञात स्रोत भी मौजूद हैं। कवर किए गए देश की बात करें तो इसमें कवर, यह कवर करता है Brazil, Bolivia, Colombia, Ecuador, Guyana, Peru, Suriname और वेनेजुएला। देखिए भूमध्य रेखा और मकर रेखा दोनों इससे होकर गुजरती है। तो ये सब कंट्री हैं जिसे अमेजन बेसिन, बेसिन कवर करती है। नेक्स्ट है आपका पेट्रोलियम कोक या पेट कोक। देखिए ये क्या है। सर्वोच्च न्यायालय ने वायु गुणवत्ता प्रबंधन आयोग को अत्यधिक प्रदूषणकारी पेट कोक के वितरण से संबंधित मुद्दों पर विचार करने का निर्देश दिया है। पेट्रोलियम कोक कार्बन युक्त ठोस सामग्री है। इसे अंतिम आ, क्रैकिंग प्रक्रिया से प्राप्त किया जाता है। क्रैकिंग प्रक्रिया ऊष्मा आधारित केमिकल इंजीनियरिंग प्रक्रिया है। इसके उच्च कैलोरी मान के कारण इसका उपयोग कोयले के प्रतिस्थापन के रूप में किया जाता है। पैट कोक हाइड्रोफोबिक होता है। इसका अर्थ है कि पेट कोक वर्षा के मौसम में नमी नहीं पकड़ता है। पेट कोक कम वाष्पशील पदार्थ है। ऐसे में इसके वाष्प बनकर नुकसान होने की संभावना कम हो जाती है। इसके दहन के बाद राख की कम मात्रा उत्पन्न होती है। इसका उपयोग सीमेंट निर्माण, चूना भट्टी, औद्योगिक बॉयलर, एल्यूमिनियम एनोड आदि में किया जाता है। नेक्स्ट है आपका गोबरधन। गोबरधन के लिए एकीकृत पंजीकरण पोर्टल। देखिए इस पोर्टल का उद्देश्य देश भर में संपीड़ित बायोगैस सीबीजी और बायोगैस संयंत्रों के पंजीकरण को व्यवस्थित करना है। इस पोर्टल पर पंजीकृत सीबीजी और बायोगैस संयंत्र रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय की बाजार विकास सहायता योजना के तहत पंद्रह सौ रुपये प्रति मीट्रिक टन की सहायता प्राप्त करने के लिए पात्र हैं। Gobardhan galvanising organic bio agro resources Dhan योजना केंद्रीय जल शक्ति मंत्रालय के अधीन शुरू की गई है। इसका उद्देश्य क्या है? इस योजना का उद्देश्य मवेशियों के गोबर, कृषि अपशिष्टों और अन्य जैविक अपशिष्टों को बायोगैस, सीबीजी, जैव उर्वरकों में परिवर्तित करके धन कमाना और ऊर्जा उत्पन्न करना है। तो इसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। नेक्स्ट है आपका पॉलीएथिलीन टेरेफ्थलेट डिग्रेडिंग एंजाइम। चलिए देखते हैं क्या है। शोधकर्ताओं ने पहली बार गहरे समुद्र के एक सूक्ष्म जीव में PET four six, PET four six की खोज की है। देखिए यहाँ पर देखते हैं ये क्या है। पैट एक प्रकार का हल्का प्लास्टिक है। इसका खाद्य पदार्थों और सॉफ्ट ड्रिंक्स, जल जैसे पेय पदार्थों की पैकिंग में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। पैट फोर सिक्स एंजाइम लंबी श्रृंखला और लघु श्रृंखला दोनों प्रकार के पैट अणुओं को छीन करने की अनूठी क्षमता रखता है। इससे पैट का निरंतर क्षरण होता रहता है। बात करते हैं इसके महत्व की। यह समुद्र में पैट अपशिष्ट को नष्ट कर सकता है। इससे प्लास्टिक प्रदूषण से निपटने के प्रयासों में प्रभावी मदद मिल सकती है। यह गहरे समुद्र में आर्किया समुद्री जीव की पारिस्थितिक भूमिका को समझने में योगदान देगा। अन्य पैट डिग्रेडिंग एंजाइम है पैट टेज, यहाँ पर आप इन्हें देख सकते हैं।
नेक्स्ट news है आपकी मैनिस मिस्टीरिया। मैनिस मिस्टीरिया क्या है? मैनिस मिस्टीरिया यह पेंगोलिन की नई खोजी गई प्रजाति है। देखिए, वैज्ञानिकों ने अत्यधिक संकटग्रस्त पेंगोलिन की एक नई प्रजाति की खोज की है, मैनिस मिस्टीरिया। तो मैनिस मिस्टीरिया की ये पिक्चर भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं इस पेंगोलिन के बारे में। यह पृथ्वी पर पाया जाने वाला एकमात्र स्तनधारी है जो पूरी तरह से सलकों से ढका हुआ है। अफ्रीका में इसकी चार प्रजातियां पाई जाती हैं: काले पेट वाला पेंगोलिन, सफेद पेट वाला पेंगोलिन, विशाल ग्राउंड पेंगोलिन और टेम्पिक ग्राउंड पेंगोलिन। एशिया में इसकी चार प्रजातियां पाई जाती हैं: भारतीय pangolin, Philippine pangolin, Sunda pangolin और चीनी पेंगोलिन। आईयूसीएन की स्थिति की बात करें, आईयूसीएन में इसका क्या स्टेटस है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं चीनी, फिलिपिन और सुंडा पेंगोलिन को आईयूसीएन की लाल सूची में क्रिटिकली एंडेंजर्ड के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। <clears throat> देखिए, भारतीय पेंगोलिन वन्यजीव संरक-, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 1972 की अनुसूची 1 में सूचीबद्ध है। आईयूसीएन की लाल सूची में भारतीय पेंगोलिन की स्थिति एंडेंजर्ड है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट news की। नेक्स्ट है आपकी डैम्स, डैमसेल फ्लाई प्रजाति। तो डैमसेल फ्लाई प्रजाति क्या है, चलिए देखते हैं। देखिए, पश्चिमी घाट केरल में एक नई डैमसेल फ्लाई प्रजाति पाई जा, पाई गई है। इसका नाम आर्मागेडान रीड टेल रखा गया है। आर्मागेडन रीड टेल नाम इकोलॉजिकल आर्मेगेडोन की अवधारणा का सीधा संदर्भ है। यह एक पदावली है जिसका उपयोग दुनिया भर में कीटों की आबादी में विनाशकारी गिरावट का वर्णन करने के लिए किया जाता है। बात करते हैं पारिस्थितिक भूमिका की। कीट परागण, पोषक चक्र, अन्य जीवों के लिए भोजन स्रोत के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो यहाँ पर आप डैम्स फ्लाई प्रजाति को देख सकते हैं। देखिए, ये आप पिक्चर देख पा रहे होंगे, ये आपका डैम्स सेल्फाई प्रजाति है। नेक्स्ट है news है आपकी फिश मिंट। फिश मिंट क्या है? देखिए, यह औषधीय गुणों से भरपूर एक जड़ी बूटी वाला पौधा है। वितरण, इस वितरण की बात करें तो इस प्रजाति के पौधे हिमालय के गिरिपाद से लेकर दक्षिण पूर्वी एशिया, चीन, कोरिया और जापान में भी मिलते हैं। यह मेघालय में जामरदोह, मणिपुर में टोकनिंग खोक और असम में मासुंदुरी के नाम से जाना जाता है। विशेषताएं, इसका स्वाद और गंध मछली जैसा है, इसलिए इस पौधे का नाम फिश मिंट है। आक्रामक पौधा है। इससे देखिए, इसमें भूमिगत राइजोम्स से फिर से अंकुरन की क्षमता होती है, इसलिए पौधे को नुकसान पहुंचने पर यह फिर से उग आता है। औषधीय गुण की बात करते हैं, इसका पाचन संबंधी विकारों, कीड़े के काटने, बुखार, खांसी आदि के इलाज के लिए उपयोग किया जाता है। इसके लाभों को प्राचीन आयुर्वेद और सिद्ध ग्रंथों में वर्णित किया गया है। देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आपकी फिश मिंट की प्रजाति है। तो ये आप देख सकते हैं, यह एक औषधीय पौधा है। नेक्स्ट news है आपकी डांसिंग फ्रॉग। तो डांसिंग फ्रॉग्स क्या हैं, चलिए इन्हें देखते हैं। देखिए, आईयूसीएन के दूसरे वैश्विक उभयचर आकलन के अनुसार पश्चिमी घाट के डांसिंग फ्रॉग सर्वाधिक संकटग्रस्त उभयचर प्रजातियों में से एक है। आईयूसीएन सूची में नीलगिरी डांसिंग फ्रॉग को वल्नरेबल तथा व्हाइट चिक्ड डांसिंग फ्रॉग को एंडेंजर्ड के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। इस प्रजाति को आक्रामक प्रजातियों, भूमि उपयोग परिवर्तन, चरम मौसम आदि से खतरा है। इसका नाम डांसिंग फ्रॉग इसलिए रखा गया है क्योंकि ये फुट फ्लैगिंग करते हैं। इस, इसमें नर मेंढक अपने पिछले पैरों को एक एक करके फैलाते हैं और नृत्य की मुद्रा में अपने जा, जालनुमा पैर की उंगलियों को तेज गति से हवा में लहराते हैं, इसीलिए इनका नाम डांसिंग फ्रॉग रखा गया है। नेक्स्ट है आपका पिंक बॉलवर्म। पिंक बॉलवर्म क्या है, चलिए इसे देखते हैं। पिंक बॉलवर्म से बीटी कपास की फसल को पिछले दो दशकों में सबसे अधिक क्षति हुई है। तो पिंक बॉलवर्म से क्या हुआ है, बीटी कपास की फसल को पिछले दो दशकों में सबसे अधिक क्षति पहुँची है। बेसिलस थुरिंजिएंस बीटी कपास में मिट्टी के बैक्टीरिया से प्राप्त जीन शामिल रहते हैं। कपास की यह फसल इस जीन के कारण एक प्रोटीन निर्मित करती है जो कुछ प्रकार के कीटों के लिए घातक होता है। यह प्रोटीन अमेरिकन बॉलवर्म के लिए भी विषाक्त होता है, लेकिन यह अब यह प्रोटीन पीबीडब्ल्यू पर प्रभावी नहीं हो रहा है। पिंक बॉलवर्म का वैज्ञानिक नाम पेक्टिनोफेरा गोसिपिएला है। बोलवर्म विविध शलभों पतंगों के लार्वा होते हैं। यह संभवतः पूर्वी हिंद महासागर क्षेत्र की मूल नेटिव प्रजाति है। प्रभाव की बात करते हैं, वयस्क मादा कॉटन बॉल्स पर अंडे देती हैं। अंडों से निकले नए लार्वा बीजों को खाते हैं और कपास के रेशों को नुकसान पहुंचाते हैं। इससे कपास की उपज और गुणवत्ता कम हो जाती है। तो यह है आपका पिंक बॉलवर्म। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट news है आपकी Kamlang tiger reserve. Kamlang tiger reserve क्या है, इसे आपको अच्छे से देखना है, ये news में क्यों है। देखिए, कमलांग टाइगर रिजर्व में गैर सरकारी संगठनों के सहयोग से पहली बार बटरफ्लाई वॉक और नेचर ट्रेल कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कमलोंग टाइगर रिजर्व के बारे में देखते हैं। देखिए, यह अरुणाचल प्रदेश के लोहित जिले में अवस्थित है। इसका नाम यहाँ से बहने वाली कमलोंग नदी के नाम पर रखा गया है। बात करते हैं यहाँ की जलवायु की, तो उपोष्ण कटिबंधीय जलवायु है। वनस्पति वृक्षों की सामान्य प्रजातियों में अमोरा वालिची, गमेलिना आर्बेरिया आदि यहाँ पर शामिल हैं। जीव जंतु की बात करें तो हिम तेंदुआ, क्लाउडेड लेपर्ड, बाघ, हिमालयन पाम, सिवेट, हॉर्नबिल आदि यहाँ के जीव जंतु हैं। ग्लो झील इसी रिजर्व में स्थित है। तो इन पॉइंट्स को आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट है आपका 15 मिनट सिटीज। 15 मिनट सिटीज क्या है देखते हैं। यह एक शहरी योजना निर्माण अवधारणा है। यह प्रदूषण को कम करने के लिए आवश्यक सेवा आपूर्ति को निवासियों द्वारा पैदल चलकर या बाइक से तय की जाने वाली कम दूरी के भीतर उपलब्ध करवाने का समर्थन करती है। यह एक स्थानिक विकास मॉडल है। यह अधिक स्थानीय, स्वस्थ, उचित और संधारणीय जीवन शैली को बढ़ावा देने में मदद करता है। 15 मिनट सिटीज।
तो ये थी आपकी environment का करंट अफेयर। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर आपका environment का करंट अफेयर पूरे एक महीने का समाप्त हो जाता है। काफ़ी अच्छे से हमने आज की वीडियो में इसे डिस्कस किया है और सिर्फ एक वीडियो में आपका environment का करंट अफेयर हमने कंप्लीट कर दिया है। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much friends for watching the class. Keep watching, please like, share and subscribe. Thank you.